हेलो फ्रेंड्स, आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने channel legal help in Hindi में। दोस्तों, अपनी पिछली दो वीडियो में हमने ये जाना कि राष्ट्रपति कौन होता है, उसके लिए क्या योग्यताएं होनी चाहिए। इसके अलावा राष्ट्रपति को निर्वाचित करते समय किन रीतियों को अपनाया जाता है और राष्ट्रपति के अधिकार और शक्तियां क्या होती हैं। तो आज की इस वीडियो में हम जानेंगे राष्ट्रपति के कार्यकाल, उनके वेतन और भत्ते के बारे में। इसके अलावा ये भी जानेंगे कि राष्ट्रपति को हटाने की विधि क्या है। तो वीडियो से आखिर तक जुड़े रहिए और वीडियो अच्छा लगे तो आप इसे लाइक और शेयर भी जरूर करिएगा। राष्ट्रपति का कार्यकाल पाँच साल का निश्चित किया गया है। मृत्यु, त्यागपत्र या फिर महाभियोग द्वारा उसे राष्ट्रपति पद से हटाए जाने के बाद पाँच साल की अवधि के भीतर अगर राष्ट्रपति पद खाली हो जाता है तो राष्ट्रपति पद का चुनाव दोबारा से पाँच साल के लिए होता है, न कि विशेष अवधि के लिए होता है। राष्ट्रपति का पद खाली होने के बाद छः महीने के अंदर नए राष्ट्रपति का चुनाव करना बहुत ज़रूरी होता है। संविधान द्वारा उपराष्ट्रपति पद पर पुनर्निर्वाचन के लिए किसी प्रकार का प्रतिबंध नहीं लगाया गया है। राष्ट्रपति के वेतन और भत्तों की बात करें तो छठवें वेतन आयोग के अनुसार राष्ट्रपति को प्रति माह डेढ़ लाख रुपए वेतन दिया जाता है। नवीन वेतन लागू होने के बाद जनवरी 2007 से इसे लागू किया गया। राष्ट्रपति को निःशुल्क शासकीय आवास, जो कि राष्ट्रपति भवन में उपलब्ध है, दिया जाता है। अनुच्छेद उनसठ के अनुसार राष्ट्रपति की उपलब्धियां और भत्ते उनके कार्यकाल में कम नहीं किए जा सकते। राष्ट्रपति के वेतन भत्ते भारत सरकार की संचित निधि से दिए जाते हैं। चलिए अब जानते हैं राष्ट्रपति को किस तरह से उनके पद से हटाया जा सकता है। राष्ट्रपति को अपने कार्यकाल की समाप्ति से पहले भी संविधान के उल्लंघन के लिए महाभियोग के द्वारा उनके पद से हटाया जा सकता है। संसद के किसी भी सदन में इस प्रायोजन में दो तिहाई बहुमत द्वारा प्रस्ताव के रूप में आरोप प्रस्तुत किए जा सकते हैं, पर उससे पहले संसद में उस सदन के कम से कम एक चौथाई सदस्यों के द्वारा हस्ताक्षर होने चाहिए। न्यूनतम चौदह दिनों का नोटिस देना पड़ता है। दूसरा सदन आरोप की जांच करता है। अगर दूसरे सदन की कुल सदस्य संख्या दो तिहाई बहुमत द्वारा भी अंतिम रूप से आरोपों को सही पाया जाता है तो राष्ट्रपति को तत्काल ही पद से हटा दिया जाता है। राष्ट्रपति को ये अधिकार है कि वो अपना पक्ष प्रस्तुत करने के लिए जांच करने वाले सदन के सामने खुद उपस्थित हो या फिर उसकी ओर से उसका प्रतिनिधि करने वाला उपस्थित हो। राष्ट्रपति अपना कार्यकाल पूरा होने से पहले भी पद से त्यागपत्र दे सकता है। वो अपना त्यागपत्र उपराष्ट्रपति को देता है।
मृत्यु होने पर, त्यागपत्र देने पर या फिर पद से हटाए जाने की कंडीशन में उपराष्ट्रपति राष्ट्रपति के पद पर तब तक काम करता है जब तक कि नए राष्ट्रपति का चुनाव ना कर दिया जाए। इसके अलावा अगर हम राष्ट्रपति की स्थिति की बात करें तो राष्ट्रपति केंद्र में शासन का नाम मात्र का अध्यक्ष होता है। वास्तविक शक्ति मंत्री परिषद के हाथों में रहती है, लेकिन शासन का पूरा काम राष्ट्रपति के नाम पर होता है। ये काम वो मंत्री परिषद की सलाह के अनुसार करता है। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हमने जाना राष्ट्रपति के कार्यकाल, वेतन और भत्तों के बारे में। इसके अलावा जाना कि राष्ट्रपति को उनके पद से कब और कैसे हटाया जा सकता है। I hope कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो अच्छा लगा है तो आप इसे लाइक और शेयर जरूर करिएगा।